देश को आज मिलेगा पंद्रहवां राष्ट्रपति, वोटों की गिनती शुरू। सोनिया गांधी से तीन चरणों में होगी ई डी की पूछताछ, पहले चरण में पूछे जाएंगे सात व्यक्तिगत सवाल। सभी राजनीतिक दलों में ममता बनर्जी की अपील, टी एम सी के शहीद दिवस में शामिल हो। शरद पवार ने निकाय चुनाव से पहले किया बड़ा फैसला, एन सी पी के सभी विभाग और प्रकोष्ठी को किया भंग। एशिया कप होस्ट कराने की स्थिति में नहीं है Sri Lanka cricket, Asian cricket council को दिया राजनीतिक संकट का हवाला। नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव और आप देख रहे हैं prime tv. शुरुआत करते हैं बड़ी खबरों का। देश को आज अपना पंद्रहवां राष्ट्रपति मिल जाएगा। अठारह जुलाई को राष्ट्रपति पद के लिए हुए मतदान के बाद आज इक्कीस जुलाई को गुरुवार के दिन सुबह ग्यारह बजे संसद भवन में मतगणना शुरू हो गई है। एन डी ए के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू की इस चुनाव में जीत की संभावना जताई जा रही है। अगर द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल करती हैं तो वह देश की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बन जाएंगी। आपको बता दें कि आज से पंद्रह साल पहले इक्कीस जुलाई के दिन पहली महिला राष्ट्रपति मिली थी। दरअसल पंद्रह साल पहले इक्कीस जुलाई के दिन प्रतिभा देवी सिंह पाटिल के रूप में पहली राष्ट्रपति महिला मिली थी। वहीं अगर आज द्रौपदी मुर्मू चुनी जाती है तो देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति होंगी। जनपद Deoria में उस वक्त हड़कंप मच गया जब जिलाधिकारी जयेंद्र प्रताप सिंह ने जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालय, उपनिदेशक कृषि प्रसार व भूमि संरक्षण अधिकारी कार्यालय का औचक निरीक्षण किया। इस निरीक्षण में कार्यालय में कर्मचारी भी गायब मिले, जिसके बाद जिलाधिकारी ने सभी अनुपस्थित कर्मचारियों को एक दिन का वेतन काटने के साथ ही आवश्यक कार्रवाई का भी आश्वासन दिया।
निर्देश है कि दस से ग्यारह विशेष रूप से सभी अधिकारी बिना किसी नागे के रहेंगे कार्यालय में। इसी क्रम में उपनिदेशक कृषि प्रसार का कार्यालय, विशेष शिक्षा का कार्यालय और जो भूमि संरक्षण भूमि संरक्षण अधिकारी का कार्यालय का निरीक्षण किया गया। इसमें काफ़ी संख्या में कर्मचारी अनुपस्थित पाए गए हैं और जो एब्सेंटिज्म है वो सरकार के निगेटिव लिस्ट में है, इनका वेतन भी काटा जाएगा और इन सबके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
गोंडा के हलधरमऊ के ग्राम पंचायत बरावलिया कुर्मी में बाल विकास परियोजनाओं के तहत पोषण सामग्री लाभार्थियों को छह माह से नहीं मिल पा रही है। अधिकारियों से शिकायत करने के बाद मामले को ठंडे बस्ते में रखा गया। गांव की महिलाओं, बच्चों, लाभार्थियों ने उच्च अधिकारियों से कार्रवाई करने और पोषाहार समेत पोषक सामग्री दिलाने की गुहार लगाई है।
बरौलिया के मामला यह है कि हमारे यहाँ पे जो बच्चों का गल्ला आता है वो गल्ला सही ढंग से देती भी नहीं है और बोलने पर बोलते हैं कुछ भी कर डालो शिकायत, कुछ होगा नहीं मेरे ऊपर। पाँच महीने का गल्ला इकट्ठा कर लेती हैं, तब दो महीने का गल्ला देती हैं वो सब लोग। फिर ऊपर से आती हैं, झगड़ा करती हैं यहाँ पे, तो हम सब लोग भी बोलते हैं। शिकायत भी वहाँ ब्लॉक पे किया था, बोलती हैं कुछ भी कहीं पकड़ लो लेकिन मेरा कुछ नहीं होगा, और जिसको गल्ला लेना है वो ले, नहीं लेना है तो जाइए यहाँ से।
बिजनौर में कांवड़ यात्रा के दौरान रास्ते में शिव भक्तों को हरिद्वार से गंगा जल लाने में कोई परेशानी न हो, इसीलिए डी एम और एस पी मोहट महादेव मंदिर में शिव भक्तों के हालचाल जानने पहुंचे, जहां पर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया। दूर दराज से आए शिव भक्तों ने पुलिस प्रशासन के कामों को खूब प्रशंसा की।
हम और कप्तान साहब दोनों लोग साथ निकले थे कि देखा जाए कि रास्ते में कांवड़ियों के लिए जो सारी व्यवस्थाएं हैं कि नहीं हैं, तो सारी व्यवस्थाएं सही पाई गई, कांवड़िए भी प्रसन्न हैं और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि कोई भी असुविधा न हो और पूरा बिजनौर क्षेत्र में उनको सारी सुविधाएं मिल सकें और वो अपनी यात्रा सब।
कांवड़ियों के लिए जो हमने आधारभूत व्यवस्थाएं की हैं उसकी जिलाधिकारी महोदय ने समीक्षा की। सुरक्षा व्यवस्था की दृष्टि से भी हमने पूरे क्षेत्र को सेक्टर में बांट रखा है। जहां भी डाइवर्जेंस है वहां तीन किलोमीटर पहले इंडिकेशन लगा रखे हैं। पूरे रास्ते में हम ड्रोन और सी सी टी वी कैमरा से निगरानी कर रहे हैं। चारों तरफ हमारी व्यवस्थाएं समुचित रूप से लगातार चौबीस घंटे में सतर्क हैं और।
बलरामपुर के सीमावर्ती क्षेत्रों का ए डी जी जोन गोरखपुर अखिल कुमार ने निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने सीमावर्ती क्षेत्र जरवा थाना और कोयलाबास में पहुंचकर पगडंडियों के साथ कच्चे रास्तों का भी निरीक्षण किया और सीमा पर तैनात सशस्त्र सीमा बल से भी जानकारी ली।
भारत और नेपाल के सीमा पर स्थित ये जनपद है और इस दृष्टिकोण से ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण धार्मिक प्रतिष्ठान भी है हमारा, जिसको दृष्टिगत ये जो जनपद है इसकी संवेदनशीलता काफ़ी बढ़ जाती है। और नागरिकों की सहभागिता को बढ़ाने के लिए कि वो राष्ट्रीय सुरक्षा में कंट्रीब्यूट कर सके, हम लोगों ने एक योजना लाई है कि दस किलोमीटर तक सीमा के अंदर जितने भी गांव हैं यहाँ पे नागरिक संगठन, नागरिक सुरक्षा समितियाँ बनाई जाएं जो राष्ट्र विरोधी गतिविधियों पर नज़र रखेगी। और हमारे एक इंस्टीट्यूशन बना रहे हैं, एक चैनल नेटवर्क बना रहे हैं जिसके थ्रू वो थाना और पुलिस अधीक्षक से संपर्क में रहेगी और समय समय पर उनको सूचित करती रहेगी।
गोंडा में डी एम उज्जवल कुमार की अध्यक्षता में स्थानीय निकाय की बैठक कलेक्ट्रेट सभागार कक्ष में संपन्न हुई। वहीं इस बैठक में सभी नगर पालिका और नगर पंचायतों में चल रहे कार्यों एवं नए कार्यों पर विचार करके सहमति प्रदान की गई, जिससे सभी नगर पालिका और नगर पंचायतों में साफ सफाई, पेयजल, विद्युत के साथ ही सुंदरीकरण कार्य का भी पूरा व्यवस्था के साथ किए जा सके। इसके साथ ही बैठक में जनपद के सभी नगर पालिका एवं नगर पंचायतों के द्वारा कराए गए कार्यों पर समीक्षा की गई और संबंधित ई ओ को निर्देशित देते हुए कहा गया कि अपने अपने नगर पंचायत एवं नगर पालिकाओं में साफ सफाई के साथ ही शासन द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाभ सभी पात्र व्यक्तियों तक पहुंचाया जाए। मऊ में सोना में ड्यूटी पर तैनात जवान शहीद हो गया, जिसकी शहीद होने की खबर सुनकर परिवार में कोहराम मच गया। फिलहाल शहीद जवान का शव उनके पैतृक गांव पहुंचा, जब शहीद जवान के अंतिम विदाई करने वाली भीड़ उमड़ पड़ी, जिसके बाद पूरे सम्मान के साथ जवान के पार्थिव शरीर को उनके घर पर रखा गया। फरीदाबाद के वल्लभगढ़ की कृष्णा कॉलोनी में जेब में रखा मोबाइल अचानक फट गया। युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल युवक को सरकारी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक युवक ने रियलमी कंपनी का फोन लिया था। पहले उसने फोन को चार्जिंग पर लगाया और उसके बाद कुछ देर फोन को अपनी जेब में रख लिया। जेब में रखने के बाद फोन अचानक फट गया और धमाका हो गया।
फ़ोन फट गया, फ़ोन चला कर रखो जेब में, घर पे फटा है रियलमी।
आकाश चौहान नाम से एक लड़का है, इसके पिताजी का नाम रविंद्र चौहान है, तेईस साल का लड़का है।
जी। जी। हुँ।
तो ये कोई मोबाइल से काम कर रहा था, चाहे चार्जिंग लगाई थी, इसके बाद वो मोबाइल से धुआं उठने लगा और उसका उसका जो सीधे हाथ का जो जांघ है आगे से, उसमें सुपरफिशियल टू डीप बर्न है, थोड़ा सा देखा जाए तो बर्न ज़्यादा है।
हुँ।
संदेश तो यह इसका ये है कि अगर ये किसी कंपनी का मोबाइल अगर हुआ है तो ये सूचित करना उनको बहुत ज़रूरी है, उस मोबाइल मोबाइल कंपनी को, ताकि उसमें कोई त्रुटि हो बैटरी से रिलेटेड तो उसको ठीक करें, नहीं तो ये मास स्केल पे होगा, हो सकता है।
हरदोई के कछौना थाना क्षेत्र में बड़े पैमाने पर मादक पदार्थ बेचे जाने की सूचना मिलने पर अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी के नेतृत्व में कछौना पुलिस व एस टी एफ की टीम ने संयुक्त अभियान चलाया, जिसमें हरदोई की तरफ से कार का पुलिस ने दौड़ाकर पीछा किया, जिसकी तलाशी लेने पर कार में भारी मात्रा में स्मैक बरामद की गई। जब कि पकड़े गए आरोपी कुंवर सेन ने बताया कि वह लखनऊ, पीलीभीत समेत देश के कई शहरों में स्मैक की तस्करी करता है। सूत्रों के मुताबिक कछौना में ढाबा और चाय की दुकानों पर धड़ल्ले से गांजा की पुड़िया की बिक्री हो रही है।
थाना कछौना क्षेत्रांतर्गत क्षेत्रांतर्गत थाना कछौना की पुलिस व एस टी एफ उत्तर प्रदेश की टीम अपराधी अपराधी अपराध एवं अपराधियों की धरपकड़ हेतु चेकिंग कर रही थी। तभी एक कार वहां पर वहां से गुजरी। संदेह होने पर उसको रोका गया तो उसमें से एक व्यक्ति निकल कर भागने लगा। पकड़ने पर उसने अपना नाम कुंवर सेन निवासी पीलीभीत बताया और यह भी कहा कि उसकी गाड़ी में स्मैक है, इसलिए वो भाग रहा था। इस पर एक गस्टेड अफसर क्षेत्राधिकारी भगौली को बुलाया गया, तलाशी ली गई तो कार में से एक किलोग्राम दो पॉलीथीन में स्मैक मिली, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय कीमत लगभग एक करोड़ रुपए है। इसके द्वारा अभियुक्त द्वारा बताया गया कि वो यह उसने बरेली निवासी एक व्यक्ति से खरीदा था और लखनऊ में बेचने जा रहा था। इस पर जो है उसको गिरफ्तार किया गया है, विधिक कार्रवाई की गई है और उसकी कार को भी कब्जे में लिया गया गया।
Deoria निरीक्षक रंजीत कुमार वांछित अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए धरपकड़ अभियान चला रहे हैं। इस दौरान मुखबिर की सूचना पर सी सी रोड के पास पुलिस ने आरोपियों को बिना नंबर प्लेट की चोरी की मोटरसाइकिल के साथ दो अभियुक्तों को गिरफ्तार करते हुए जेल भेज दिया है। हरदोई अतरौली थाना क्षेत्र में युवती के आत्महत्या के मामले में एस पी ने दरोगा सहित तीन पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर किया है, जबकि युवती ने आत्महत्या से पहले सुसाइड नोट लिखा था, जिसमें उसने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाए थे, जिस पर एस पी राजेश द्विवेदी ने मौके पर पहुंचकर घटना की जांच पड़ताल की। जहां एस पी ने पाया कि जिस युवक ने दुष्कर्म का वीडियो वायरल करने की धमकी दी थी, उसने उसके प्रेमी के पास अश्लील वीडियो भी भेजा था, जिस बात से दुखी होकर युवती ने आत्महत्या करने का कदम उठाया। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए एस पी राजेश द्विवेदी ने पूर्व विवेचक समेत पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर किया और आरोपी अरविंद को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
मृतक युवती का अठारह बटे उन्नीस की रात उसके द्वारा सुसाइड किया गया था थाना अतरौली में। इस संबंध में परिजनों द्वारा एक युवक युवक पर आरोप लगाया गया था, जिसे अरेस्ट कर लिया गया है, वो पूछताछ की जा रही है। परिजनों द्वारा एक सुसाइड नोट भी दिया गया, जिसका कि मृतका के डायरी पुलिस द्वारा कब्जे में लेकर मिलान कराया जाएगा। साथ ही साथ मृतक अभियुक्ता के मोबाइल फ़ोन भी जांच के लिए लिए गए हैं। इस संबंध में जो सुसाइड नोट में पुलिस के प्रति आरोप लगाए गए, पूछने पर ज्ञात हुआ कि विगत माह इसी अभियुक्त द्वारा मृतका की चाची के ऊपर हमला किया गया था, जिसमें कि चार्जशीट भी लगाई गई है, उनको अरेस्ट भी किया गया है, किंतु परिजनों को ये लगता है कि पुलिस द्वारा पर्याप्त कार्रवाई नहीं की गई है। यही संभवतः आरोप का कारण है।
इस दौर में एक बड़ा हादसा होने से बाल बाल बच गया, जहां एक रोडवेज बस का ब्रेक फेल हो गया, जिसके बाद roadways bus Delhi Pauri national highway एक सौ उन्नीस पर स्थित पेट्रोल पंप में जा घुसी। वहीं सोहराब गेट डिपो की बस में दर्जनों यात्री सवार थे और बस मेरठ से चलकर हरिद्वार जा रही थी।
इस पूरे मामले की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची स्थानीय पुलिस ने घायलों को जिला अस्पताल के लिए भिजवाया। वहीं हादसे के कारणों का पता लगाने में जुट गए। उधर पेट्रोल पंप के मैनेजर ने बताया कि बस के पेट्रोल पंप में घुस जाने से उनके पंप में लगभग चार से पांच लाख का नुकसान हुआ है और बस चालक मौके से फरार हो गया है।
ये एक बस के ब्रेक फेल हुए हैं और पंप वाले ने, इस बस वाले ने यहाँ पे ला के गुजर दी है बस।
अच्छा, कितने का नुकसान होगा लगभग?
लगभग हमारा चार से पाँच लाख रुपये नुकसान है।
अच्छा, इसमें कोई घायल भी?
घायल कोई नहीं है, एक जो मैक्स का ड्राइवर है वो घायल है, वो हॉस्पिटल में भर्ती करा दिया गया है।
अच्छा, ये जो बस ड्राइवर था ये कहाँ गया?
ये भाग गया, ये कूद के भाग गया।
गाजियाबाद में एक ज्वेलर्स के शॉप में घुसे बाप बेटी ने मिर्च पाउडर झोंककर सोने की चेन लूट ली, जबकि दोनों बाप बेटी ग्राहक बनकर ज्वेलरी शॉप पहुंचे थे। वहीं दुकानदार ने बेटी को पकड़ लिया, लेकिन बाप चेन लेकर फरार हो गया। ये पूरी घटना सिहानी गेट थाना क्षेत्र के मालीवाड़ा स्थित श्री महालक्ष्मी ज्वेलर्स शॉप की है, जबकि ये पूरी वारदात ज्वेलरी शॉप में लगे सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई, जिसके बाद युवती को ज्वेलर्स ने पुलिस के हवाले कर दिया और अब पुलिस मामले में आरोपी युवती से पूछताछ शुरू कर दी है।
तीन लड़के और एक लड़की आई थी, इन्होंने चैन निकलवाई है और चैन निकलवाने के बाद एक लड़का और आया है जो दो करीबन लगभग दो एक चैन लेके भाग गए और उन्होंने मिर्च डाली है। और मिर्च डालने के बाद जो है किसी तरीके से जो दुकानदार, जो दो मानव और अभिषेक जो बच्चे थे, उन्होंने एक लड़की को पकड़ लिया ज़बरदस्ती, चुटिया पकड़ ली थी उसकी, वो भाग नहीं पाई। एक लड़का था जो दुकान पे ही है, उसने उस लड़के को पकड़ लिया और तुरंत ही जैसे ही शोर मचा सारी भीड़ आ गई और उस उनको दोनों को यहीं दुकान में बंद कर लिया, उन्हें निकलने नहीं दिया। ये वार दिन दहाड़े करी गई है ये वारदात जो है। हाँ, चैन जो है उन्हीं के साथी थे जो लेके चले गए हैं, क्योंकि जैसी चैन दिखाई थी उन्होंने कही थी चैन चाहिए हमें, चैन दिखाई, जैसी उन्होंने चैन निकाली और चैन निकालते ही एक लड़का आया है और वो जो है चैन लेके एक दो चैन लेके भाग गया है।
कानपुर के चकेरी क्षेत्र में बतौर बिल्डर का काम करने वाले शैलेंद्र श्रीवास्तव ने अपने ही ठेकेदार को काम के पैसे मांगने पर ऐसी सजा दी जिसे देखकर हर किसी की रूह कांप जाएगी। बकाया पैसे मांगने पर ठेकेदार को जिंदा जला दिया, जिसकी इलाज के दौरान मौत हो गई।
देखिए, थाना क्षेत्र चकेरी और जो हमारा चौकी श्यामनगर है वहाँ का एक मैटर है। एक जो अभी तक हम लोगों ने पूछताछ करी है और एक दुखद जो घटना है, इसमें एक राजेंद्र पाल करके उनकी जो आग लगा देने की सूचना मिली थी, उस पर पुलिस पहुंची, उनको तत्काल उपचार के भी ले लिया गया है और वहाँ पर हॉस्पिटल में उनकी डेथ हो गई है। पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है, पंचनामा की कार्रवाई की जा रही है। साथ ही साथ इसमें पता चला है कि जो इनके ये बिल्डर और ये कॉन्ट्रैक्टर थे जिनकी मृत्यु हुई है, और जो बिल्डर है ये श्रीवास्तव करके हैं और इनके साथ इनका लेन देन का जो भी विवाद रहा था, पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए इनको अरेस्ट भी अभी कर लिया है और तहरीर भी हमें जो है प्राप्त हो गई, मुकदमा लिखाया जा रहा है, आगे भी।
वहीं पे ठेकेदारी का काम किया था। पिछले डेढ़ दो साल से <clears throat> हमारा अट्ठारह लाख रुपए उनके ऊपर बनता है, उसके लिए उनसे बोला जा रहा था, लेकिन वो दे नहीं रहे थे। जब भी बोलते तो हर बार टरका देते थे कि यार थोड़ा दिक्कत है, अभी कर देंगे तभी कर देंगे। पिछले एक साल से हमने पुलिस में भी तहरीर दे रखी है, थाना चकेरी, आयुक्त, पुलिस आयुक्त, सब जगह, डी एम वगैरह सब जगह हमने एप्लीकेशन दिया है, लेकिन कभी भी जब भी कार्रवाई होती है ना ही उसको बुलाया जाता, वो कभी प्रत्यक्ष रूप से आया नहीं कभी।
अब तक की खास खबरों में इतना ही। देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।